Hi there, RB here. Welcome to IITCA Super Trick series number 92. आज हम बात करेंगे कि कैसे हम इस तरह की कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस, सिंपल और मुश्किल इक्वेशंस को हम जो है वो Excel में लिखें सीधा। तो कुछ इस तरह की इक्वेशंस जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो सकती हैं, जिसको कि Excel में हम सिंपल सेल में नहीं लिख सकते, तो उसको कैसे बनाएँगे और ये भी देखेंगे कि उन इक्वेशंस का कलर कैसे चेंज करें या उसके बैकग्राउंड्स वगैरह जो है हम वो कैसे चेंज करें। तो शुरू करते हैं बस। तो हम जो है वो चलते हैं एक ब्लैंक शीट की तरफ और यहाँ पर हम इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं इक्वेशंस को। तो उसके लिए मैं इंसर्ट में जाता हूँ और यहाँ पर जाता हूँ इक्वेशन में। तो जैसे ही मैं करूँगा, यहाँ पे कुछ इक्वेशंस का एक मेरे पास जो है वो सेल आ जाएगा और इसके अंदर जो होगा मैं इक्वेशंस को जो है वो दे सकता हूँ कुछ इस तरह से। ये आ गई मेरे पास इक्वेशंस। अब क्या है कि इसके अंदर जो है अगर मैं कुछ बनाना चाहूँ तो कुछ डिफिकल्ट डिफिकल्ट इक्वेशंस की जो है वो मेरे पास ऑलरेडी जो है वो बिल्ट इन जो है वो टैबलेट्स है मेरे पास, या फिर मैं चाहूँ तो इसके अंदर कोई भी मैं सिंबल जो है वो मैं ले सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं ये कुछ भी सिंबल जो है वो इसमें इंसर्ट कर सकता हूँ और जैसे ही मैं ओके करूँगा मैं वापस Excel में आ जाऊँगा और देखिए ये जो है वो मेरे पास इक्वेशन बन गया। तो बहुत सिंपल सी है। अब फिर से जरा कुछ कॉम्प्लेक्स बनाने की कोशिश करते हैं। तो मैं इक्वेशन में आता हूँ और यहाँ पर आकर मैं कॉम्प्लेक्स अगर लेना चाहूँ, मान लीजिए मैं एक आइडेंटिकल मैट्रिक्स लेना चाहता हूँ, तो मैं सीधा ही इस पे क्लिक करता हूँ, मेरे पास आइडेंटिकल मैट्रिक्स आ जाता है। अब ये मैट्रिक्स जो है इसको जो है मैं इसकी जो फॉन्ट प्रॉपर्टीज हैं, मान लीजिए इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसका साइज बड़ा कर देता हूँ, तो ये देखिए साइज इसका बड़ा हो गया। हाँ, सिर्फ फॉन्ट टाइप नहीं चेंज कर पाऊँगा क्योंकि वो मैथमेटिक्स का स्पेशल सिंबल फॉन्ट है, वो नहीं चेंज होगा। इसके अलावा हम बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं इसका कलर चेंज करना चाहता हूँ तो मैं इसका कलर चेंज कर सकता हूँ। इसका मैं बैकग्राउंड भी चेंज करना चाहता हूँ तो इसका मैं बैकग्राउंड भी चेंज कर सकता हूँ इस तरह से। तो इस तरह के बहुत सारे जो है इक्वेशंस को मैं सीधा जो है वो बना सकता हूँ। अब इसी में एक चीज और भी है कि मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि ये इक्वेशन जो है वो मेरे को बनी बनाई मिल जाए कुछ, मैं उसको थोड़ा बहुत चेंज कर लूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे आता हूँ और मेरे को यहाँ पे बड़ी सारी इक्वेशंस जो है वो अपने आप ही मिल जाएँगी। फॉर एग्जांपल मैं ये ले लेता हूँ, तो मैं जैसे ये लूँगा, ये वाली मेरे पास इक्वेशन जो है वो आ जाएगी और इसमें मैं जो मर्जी चेंज करना चाहूँ, मान लीजिए सपोज, वैसे तो ये ठीक है, लेकिन मैं यहाँ चाहता हूँ कि इसकी जगह मैं एक्स कर दूँ, तो मैं वो एक्स भी कर सकता हूँ। और इसकी जगह अगर मैं चाहूँ, मान लीजिए इसकी जगह नीचे टू ए की जगह यहाँ मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे तो ई की पावर जो है वो ये आनी चाहिए, तो वो इस तरह से आ जाएगी। तो हम कुछ भी इक्वेशंस को लेके उसको जो है वो कस्टमाइज भी कर सकते हैं। और इसी चीज को जो है हम जरूरी नहीं कि वहाँ से लें, जब हम इक्वेशन में जाएँगे तो सबसे पहली चीज हमको यही मिलेगी कि हम यहाँ से अपने आप जो है वो इक्वेशंस को जो है वो ले सकते हैं। ये देखिए, ये मेरे पास इक्वेशन आ गई। और अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मान लीजिए हम इसमें से किसी से भी सेटिस्फाइड नहीं है और हमको थोड़ी मुश्किल हो रही है इक्वेशन बनाने में, लेकिन हम हाथ से बड़ी अच्छी बना सकते हैं, तो वो काम भी हम जो है वो इक्वेशन में कर सकते हैं। कैसे? इंसर्ट में आते हैं, इक्वेशन में आते हैं और वो है Ink Equation. तो जैसे ही मैं Ink Equation पे करूँगा, मेरे पास क्या होगा, एक एरिया आ जाएगा और जैसे जैसे मैं यहाँ पे कुछ भी करता जाऊँगा, कुछ भी ड्रॉ करूँगा इक्वेशंस में, वो यहाँ पर उसका प्रीव्यू दिखाता रहेगा। फॉर एग्जांपल मैं दिखाता हूँ, सपोज मैं चाहता हूँ पाई बनाना, तो ये मैं, ये देखिए वो पाई बन गया ऊपर। यहाँ चाहे आपने जैसे मर्जी बनाया, लेकिन ऊपर जो है वो पाई बन गया। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे आर बनाना, अभी आर नहीं बना है, कोई बात नहीं, इसको हम यहाँ से इरेज कर देते हैं, फिर से कोशिश करते हैं, इसको अगर हम चाहें तो फिर से बना सकते हैं। अब वो फिर से बन गया तो कोई बात नहीं, इस तरह की इक्वेशंस भी हम इसको ले सकते हैं। और मान लीजिए यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं एक सबमिशन देना चाहता हूँ, तो वो सबमिशन आ जाएगा। तो जो जो भी मैं यहाँ बनाता जाऊँगा वो ऑटोमेटिकली जो होगा वो वहाँ पे बनता जाएगा। और सिंपल उसके बाद इसको एज ए इक्वेशन में उसको इंसर्ट कर सकता हूँ। और फिर वही बात है कि उसको मैं जो है उसका साइज बड़ा कर सकता हूँ, या उसको जो है वो मैं कलर कर सकता हूँ, या उसका मैं बैकग्राउंड वगैरह जो कुछ भी है वो मैं चेंज कर सकता हूँ।
तो ये तो है Ink Equations कि हम कैसे जो है वो जल्दी से इक्वेशंस को जो है Mathematical equations को जो है वो उसमें जो है वो हम ड्रॉ कर सकते हैं। अब यही चीज जो है वो हम वर्ड में भी कर सकते हैं। वर्ड के अंदर भी सेम वही चीज है, इंसर्ट में जाएँगे, इक्वेशंस में जाएँगे और यहाँ पर थोड़ा व्यू थोड़ा चेंज है लेकिन कॉन्सेप्ट्स वगैरह सब कुछ वही है। वैसे ही हम इक्वेशन में जाएँगे, हमको वैसे ही जो होगी वैसे ही इक्वेशंस मिलेंगी हमको बनी बनाई। हम जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे वो इक्वेशंस जो होगी वो मेरी डिपेंडिंग ऑन जो भी मैंने साइज लिया होगा उस हिसाब से मेरी जो है वो इक्वेशन जो है वो बन के आ जाएगी। तो ये तो है कि हमने कैसे लेना है, और जो भी हमने सीखा था Ink Equation वो भी हम यहाँ पे ले सकते हैं। तो सेम वही चीज जो मैंने वहाँ की थी उसको मैं यहाँ भी कर सकता हूँ। ओके, और ये मैंने ले लिया पाई, और इस तरह से मैं उसको मॉडिफाई भी कर सकता हूँ। मान लीजिए इसको मैं डिवाइडेड बाय सपोज 10 से कर देता हूँ, तो मेरे पास one two raise to power zero आ गया। अब ये अगर गलत हो गया तो सेम जैसे हमने वहाँ ठीक किया था यहाँ पर भी इसको हम ठीक कर सकते हैं। ये देखिए इसने उसको 10 बना दिया। बस अब हमको इसको सिर्फ इंसर्ट करना है और वो इक्वेशंस जो भी मेरी अगर इक्वेशन सेलेक्ट है तो उसमें मॉडिफाई हो जाएगी, या फिर एक नई जगह पे हम उसको क्लिक करके ले सकते हैं। तो ये तो है कि हम कैसे Excel और word में जो है वो इक्वेशंस का यूज कर सकते हैं, या हम कह सकते हैं MS Office में ही इसका यूज कर सकते हैं। ऑफिस की जो अदर एप्लीकेशंस है, पावर पॉइंट वगैरह, उसमें भी हम इसको जो है वो कॉल कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली ट्रिक में किसी और इसी तरह की एक्साइटिंग टिप के साथ।